ओके, अब सुनो अपना STUDY PLAN देखो कैसा है। मैंने ना ऐसा प्लान किया कि अपना हर सब्जेक्ट है ना तीन बार होना चाहिए, हर सब्जेक्ट। मुझे पता है कोई कोई लोग थोड़ा अजीब फील करेंगे, लेकिन करना पड़ेगा। और तीन बार की इच्छा क्यों रख रहा हूँ मैं, क्योंकि इससे क्या होता है, एक बार कोई सब्जेक्ट को कितनी भी शिद्दत से पढ़ेंगे ना, दूसरी बार वो सब्जेक्ट उठाते हैं तो ब्लैंक होता है। ऐसे लगता है ये मैंने कभी पढ़ा भी था क्या, मतलब फर्स्ट टाइम एकदम रट रट के भी पढ़ा होगा, लेकिन सेकेंड टाइम एकदम ब्लैंक लगता है। इसलिए सेकेंड टाइम के बाद थर्ड टाइम करोगे ना, तब जाके रिवीजन की फीलिंग आएगी। थर्ड टाइम तुम लोग लगे हाँ यार मेरे को याद है ये मैंने पहले पढ़ा था, तब तुमको रिवीजन की फीलिंग आएगी। इसे तीन बार करने का अपना टारगेट होना चाहिए, ओके। और वो तीन बार करने के लिए टाइम टेबल बहुत कट टू कट है। तुम लोग बोलोगे सर इतना थोड़ा रियलिस्टिक टाइम टेबल बनाओ ना। रियलिस्टिक टाइम टेबल बनाना मेरी भी इच्छा है, लेकिन टाइम जो है वो हिसाब से करना पड़ेगा ना। एट द सेम टाइम मैं इसके भी अगेंस्ट नहीं आ सकता, सब्जेक्ट तीन बार होने चाहिए तो तीन बार करने ही पड़ेंगे। अब एडजस्ट क्या करो, जैसे मैंने अपने टाइम में एडजस्ट किया ना, मेरे को लॉ पढ़ने के लिए टाइम नहीं था तो मैंने लिमिटेड शॉर्टकट वॉर्टकट मारा। तो कभी हार्ड वर्क तो कभी स्मार्ट वर्क, कुछ ना कुछ चालू ही रहना चाहिए। तो हार्ड वर्क के साथ स्मार्ट वर्क भी करो, कुछ टेक्निक लगाओ शॉर्टकट में ख़त्म करने का, लेकिन तीन बार ख़त्म करना है। अब देखो कैसे होगा, अपना पंद्रह फेब से टाइम टेबल इफेक्टिव हो रहा है ना, तो पंद्रह फेब से ट्वेंटी नाइन फेब तक है ना, तुमको अकाउंट्स और लॉ दोनों सब्जेक्ट ख़त्म करना पड़ेगा। दोनों सब्जेक्ट पूरा ख़त्म करना है। थोड़ा चैलेंजिंग लगेगा लेकिन करो। अरे एग्जाम के पहले तो पूरा सब्जेक्ट ख़त्म करके आते हैं, ठीक है, वो टाइम पढ़ा हुआ होता है, अपने पास दिन है यार। सी ऐसे देखने आए तो टाइम कम है, लेकिन अगर टाइम यूज़ करने आवे ना तो टाइम अच्छा है। टाइम यूज़ करने बोलते हैं ना, ऐसे तो जेब में सौ रुपये है ना तो भी मुझे फ़कीर जैसा फील हो रहा है, लेकिन अगर उसका प्रॉपर यूज़ करना है ना सौ रुपया, तो सौ रुपये में भी आई एम वेरी हैप्पी अगर मेरे को यूज़ करने आया तो। तो सी अभी तुम लोग का इसका टाइम की गरीबी है, जब पैसों की गरीबी होती है तो क्या करते हैं हम लोग, एक एक पैसा सोच समझ के यूज़ करते हैं ना। तो टाइम की गरीबी है तो एक एक सेकेंड सोच सोच के यूज़ कर, यहाँ वहाँ टाइम मत वेस्ट कर। कोई दोस्त का फ़ोन आ गया, पाँच मिनट बात कर दिया, मतलब सत्यानाश हो गया। ऐसे ही टाइम वेस्ट नहीं कर सकते, टाइम वेस्ट ही नहीं होना चाहिए, किधर भी कोई लीकेज नहीं होना चाहिए। ऐसे नहीं पाँच मिनट में क्या हो जाए, दस मिनट नीचे जाके आ जाता हूँ, फ्रेश हो जाऊँगा। अरे दस दस पाँच पाँच मिनट तुमको उस वक्त नहीं लगेगा, लेकिन उसका क्यूमुलेटिव इफेक्ट देखोगे सत्यानाश हो जाता है। अरे आज अगर गरीब आदमी का सौ रुपये होता है, कैसे एक एक रुपया सोच के यूज़ करेगा, फालतू वेस्ट ही नहीं करेगा। गिर गया तो उसको ढूंढ के लेके आया, एक रुपया मेरा किधर गया। तो वैसा अपने को एक एक सेकंड को बचा के चलना है। अगर टाइम मैनेज करोगे ना, ट्रस्ट मी, तुम लोग को ये जो मैंने टारगेट दिया तुम्हारा अचीव हो जाएगा। ओके, वो बोलते हैं ना, when you can not increase time you should know how to manage time.
See right now you can not increase time, time तो अभी उल्टे या कम ही हो रहा है, but when you can not increase time you should know how to manage time. जैसे बोलते हैं कि इंसान अमीर नहीं बन सकता तो पैसों को मैनेज करके अपनी ज़िंदगी चला सकता है, तो वैसे इधर भी अपने को टाइम मैनेज करने आना चाहिए। सी अगर तुम्हारे अंदर पॉजिटिविटी है तो रास्ता निकलेगा, ठीक है ना। तुम लोग को ज़्यादा लगा तो एक ग्रुप को सिक्योर करे, दूसरे में टच मार के आना, खाली कुछ नहीं तो एग्जाम बैठ के आ जाना, लेकिन माइंड में ऐसा नहीं एक ही बस बस का दूसरे पे ध्यान ही नहीं दे रहा, ऐसा मत करो ना। थोड़ा something is better than nothing. ये हो गया। फिर दूसरा साइकिल देखो, एक्चुअली ये ना कुछ पंद्रह दिन है, पंद्रह दिन में अकाउंट्स लॉ खत्म करना है। फिर थर्टीन डेज के अंदर दो सब्जेक्ट लिए मैंने, कैसे मतलब डी टी I D T तो टैक्सेशन हो गया, एफ एम एस एम एक सब्जेक्ट हो गया एफ एम एस एम, लेकिन उसमें स्प्लिट किया है, थोड़े टाइम तक डी टी एस एम, बाद में I D D F M ऐसे, इतने टाइम में अपने को ये खत्म करना है। हाँ पहले ही बता देता हूँ, इसमें तुम लोग सब्जेक्ट का सीक्वेंस और कॉम्बिनेशन चेंज कर सकते हो। सी मैंने तो ऐसा जनरल टेम्पलेट बनाया है, बाकी कोई स्टूडेंट बोले नहीं अकाउंट से नहीं, मेरे को ऑडिट से चालू करना, वैसा कर। इसमें तुम लोग कुछ भी हेर फेर करो चलेगा, लेकिन मेरी जो डेडलाइन है ना, ये देखो एक बार छब्बीस मार्च तक खत्म हो जाना चाहिए, है ना, दूसरी बार तेरह अप्रैल तक खत्म हो जाना चाहिए, है ना, तीसरी बार ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल तक खत्म हो जाना चाहिए। ये डेडलाइन अचीव करनी है। बाकी इंटरनली तो सब्जेक्ट का सीक्वेंस चेंज का चलेगा। सी आई कैन नॉट एक्सपेक्ट कि सब लोग यही सीक्वेंस में करें, सबका अलग पोजीशन होता है ना। हाँ लेकिन बाकी जो चीज़ मैं तुमसे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ वो कंपलसरी करनी पड़ेगी। बाकी इधर तुम लोग आगे पीछे करो चलेगा, कैसे भी करके ना तुमको अकाउंट्स लॉ मतलब दो सब्जेक्ट तुमको है ना ट्वेंटी नाइन्थ फेब तक, ट्वेंटी नाइन ना फेब में टाइम, ट्वेंटी नाइन फेब तक खत्म करना पड़ेगा। थोड़ा टफ लगेगा लेकिन करो। और कोई बोले सर मेरा ट्वेंटी नाइन फेब तक है ना, अगर सिक्सटी सेवेंटी परसेंट ही हुआ है तो, तो छोड़ना मत, ख़त्म करके आगे बढ़ना। नहीं तो कितने लोग तो ऐसे भी गलती कर देते हैं, नहीं सर ने ट्वेंटी नाइन फेब का डेडलाइन दिया था लेकिन मेरा हुआ नहीं, अभी दूसरा चालू कर देता हूँ। अरे सब आधा आधा छोड़ के पागल हो जाएगा। अरे ट्वेंटी नाइन फेब तक कोशिश करना। हाँ चलो यहाँ तक अगर नाइन्टी फाइव परसेंट नाइन्टी परसेंट हो गया तो ठीक है, फिर छोड़ के आगे बढ़ जाओ, जो बचा हो बाद में देख लेना। लेकिन अगर अच्छा खासा सब्जेक्ट बाकी है, साठ परसेंट हुआ है, सेवेंटी परसेंट हुआ है, अच्छा खासा बाकी है, तो भाई उसको पहले ख़त्म कर, बाद में दूसरे सब्जेक्ट पे जाना। ओके, तो ये जब डेडलाइन नज़दीक आएगी तब की बात है।
ये रहा अपना ट्वेंटी नाइन्थ का डेडलाइन है, और ये डेडलाइन को ना ऐसा दिल पे ले लो, अभी जान जाए पर अचीव हो जाए। सी टाइम टेबल मैं लंबा दे रहा हूँ, लेकिन रहने का एकदम प्रेजेंट में। वो बोलते हैं ना, you should plan for the future but you should live in the present. तो जैसे प्लान तो मैं फ्यूचर तक का कर रहा हूँ, ये देखो सेकेंड मई तक का प्लानिंग हो रहा है, तो plan for the future but when you are living, live in the immediate present. जैसे सच में मान लो कोई अकाउंट्स और लॉ ही कर रहा है, घुस जाओ उसमें पूरा, फिर बाद में अचानक दूसरे सब्जेक्ट का टेंशन आ रहा है, इग्नोर इट, एकदम जो सामने उसको देख, one thing at a time, इसको कर उसको कर। अरे हर स्टेप तेरा परफेक्ट होगा तो ओवरऑल सब अच्छा ही होगा, लेकिन हर हर कदम पे तू डर डर के यहाँ वहाँ का सोचेगा, ये करेगा वो करेगा, तो तेरा हर कदम ही ढंग से नहीं रखा जा रहा है, तो तेरा सफ़र बिगड़ जाएगा। पूरा सफ़र अच्छा कब होता है? अपने को पूरे सफ़र की अनसर्टनटी, पता नहीं क्या होगा, एकदम खो गए ऐसा लग रहा है, लेकिन हर स्टेप को अच्छी तरह से ले तो अपने आप तेरा सफ़र भी अच्छा हो जाएगा। तो एक एक स्टेप बाय स्टेप जाना चाहिए, टेक बेबी स्टेप्स, ओके। और अकाउंट्स तो ऐसे एग्जाम्पल है, you take any two subject, but वो खत्म करने की कस्में खा लो, करना ही है, एकदम जिद्दी होना पड़ता है। और पता है कोई को दिन नहाना धोना नहीं किया तो भी चलेगा, हर दिन नहाना भी कौन सा ज़रूरी है, एक दिन नहीं नहाए दूसरे दिन नहीं नहाए, बाद में ज़्यादा बदबू आने लगी, थोड़ा तकलीफ होने, नहा के आ जाओ, टाइम बचता ना। मैं तो खुद ऐसा करता था, अरे पढ़ते पढ़ते लगा अभी नहाने का टाइम, जस्ट बिकॉज नहाने जाऊंगा, नहाने का काम भले दस मिनट का है, लेकिन यहाँ वहाँ टाइम पास करे आधा पौना घंटा ऐसे ही वेस्ट हो जाता है, फिर पढ़ाई का रिदम टूट जाता है ना। आधा पौना घंटा गया तो गया, लेकिन वापस पढ़ाई में रिज्यूम नहीं हो पाते, वो वो अलग ही नहाने धोने में मूड चला जाता है, फिर अलग हो जाता है। इसे रिदम नहीं टूटना चाहिए ना, एक फ्लो बैठ रहा है, पढ़ ले, नहाया नहीं चलेगा एक दिन, दूसरे दिन नहा लेना, ऑल्टरनेट डेज नहा लो, ऐसा भी कर सकते हो, मतलब फ्लो नहीं तोड़ना चाहिए। और खाना भी है तो लोग कैसे खाना खाते नहीं, देखो लोग ऐसा खाना खाते, खाना खा रहे बस खाने बैठ गए, लेकिन खाना कैसे खाने का, बुक इधर सेंटर में, खाना साइड में से, क्या खाया पता नहीं, बस चला गया ना, जिंदा रहूंगा एग्जाम के लिए, बस अपने आप को खाली सर्वाइवल के लिए चाहिए, साइड में खाना, बुक सामने पड़ी है, है ना। ठीक है, पागल की तरह पढ़ते पढ़ते फ्रस्ट्रेशन आ गया ना, शांति से कुर्सी पे बैठ जाओ, ऐसे लंबी लंबी सांस लो, डीप ब्रीथ, स्लो एक्सहेल करो, क्योंकि है ना अपनी बॉडी नहीं थकती है, अपना माइंड थकता है। और अपने माइंड को हील करने के लिए क्या है, अच्छा ऑक्सीजन चला गया ना, डीप ब्रीदिंग कर लिया, पूरा माइंड हील हो जाएगा। लेकिन ऐसा फील कर तू हील हो रहा है तो तू हील हो जाएगा। लेकिन अगर तेरा क्राइटेरिया अलग है, नीचे घूम के आऊँगा, थोड़ा मोबाइल देखूंगा, थोड़ा कुछ देखूंगा तो ही फ्रेश होगा, तो यार तूने बेंचमार्क ही अलग बना के रखे ना, फिर तो तेरा कुछ नहीं हो सकता। मैं उल्टा हूँ, मैं क्या सो थक गया ना, पंद्रह मीटर लंबी लंबी सांसें ले लो, डीप फील करो तो अपना बॉडी रिफ्रेश होके रिबूट हो जाता है, फिर काम पे लगो। और ये लालच ही छोड़ देना, थोड़ा बहुत कर, नहीं करना है ना यार, तीन चार महीना नहीं किया क्या हो जाएगा, जिंदगी उधर की उधर रहेगी। कोविड में बैठे नहीं थे घर पे, पूरे टाइम घर, घर में बंद बैठे थे, ऑप्शन था कुछ भी नहीं, झक मार के बैठना पड़ा तो बैठो ना।
सौ फितूर आते नहीं मेरे को घूमना है फिरना ये करना है, वो कुछ नहीं करने का यार, पूरा टोटली अंडरग्राउंड हो जाओ, ऐसी पूरी जान डाल दो ना कि कुछ कमी नहीं रहनी चाहिए। तो ये अपना फर्स्ट टारगेट हो गया। फिर सेकंड अपना टैक्सेशन और एफ एम एस एम हो गया थर्टीन डेज में। फिर कॉस्टिंग प्लस ऑडिटिंग खत्म करना है, कॉस्टिंग प्लस ऑडिटिंग, इसको वापस को तेरह दिन जितना टाइम मिल रहा है, थर्टीन डेज जितना, तो पंद्रह दिन, तेरह दिन, तेरह दिन, ऐसे छह सब्जेक्ट हो गए ना, दो दो की जोड़ी में कर रहे, दो दो दो, छह सब्जेक्ट हो गए अपने दो ग्रुप के लिए, ठीक है। कोई अगर बच्चा ठान लेने नहीं सर मेरे को तो एक ही ग्रुप देना, तो सी मैं किसी का मेंटालिटी नहीं चेंज कर सकता। जो एक ग्रुप देने का सोच रहा है वो टाइम टेबल को मॉडिफाई कर दो वो हिसाब से। लेकिन उनको मेरा सजेशन क्या है, मैंने जो तीन बार पढ़ने का प्लान बनाया चार बार रखना, चार बार करना है वो प्लान रखना है ना। बाकी जो दो ग्रुप के हिसाब से आ रहा है तो चार बार तो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, तीन बार करना भी डिफिकल्ट है, लेकिन ठीक है ना, वर्स्ट केस में क्या दो बार भी हुआ तो इतने गंदे हालात नहीं है अपने, लेकिन तीन बार करने की कोशिश करना ही। ओके सी, तो अपना ट्वेंटी सिक्स मार्च तक है ना सब खत्म होना चाहिए। बीच में होली होली का सेलिब्रेशन ही नहीं करने का, इधर ही तो पब्लिक मार खाती है। एक दिन की होली में क्या हो जाएगा, पूरे दिन क्या पढ़ने का। सी कोई भी चीज़ को तुम सही गलत बना सकते हो अपने बोलने से। अगर तुम बोले इतना पढ़ के क्या एक दिन पढ़ने का फ्रेश होने कुछ नहीं होता, ऐसा सोच के इसको तू बहुत अच्छी चीज़ बना सकता है। लेकिन तू ऐसा भी सोच क्यों एक दिन होली नहीं करूंगा तो क्या हो जाएगा, अभी होली आएगी, होली तो बहुत आने वाली है यार, नहीं जाने का ना है, क्या फर्क पड़ जाए, मर जाऊंगा क्या, पढ़ लूंगा क्या है, थोड़े टाइम सेक्रीफाइस नहीं कर सकता क्या। तो अपनी सोच है, बोलते ना it's all in the mind, तो ऐसा सोच तो पड़ेगा। लेकिन अगर सोचे नहीं एक दिन में क्या, ऐसे एक दिन में क्या, दो दिन में क्या, ऐसे तो होलसेल में टाइम निकल जाएगा। नहीं मतलब नहीं, एकदम कट्टर बनना पड़ेगा। कट्टर मतलब कट्टर, कुछ नहीं करना है, जो करूंगा मई की एग्जाम खत्म हो जाएगी, फिर बाद में मूवी भी जाऊंगा, मजा करूंगा, जो करना है करूंगा, जिंदगी के सब ऐश करूंगा, लेकिन फर्स्ट डिजर्व देन डिजायर। लेकिन अभी तो सब कुछ कट कर दे, एकदम कट्टर हो जाओ। फिर ट्वेंटी सिक्स मार्च हो गया। फिर देखो छह दिन में अकाउंट्स प्लस लॉ, ये सेकेंड टाइम कर रहे हैं छह दिन में। मुझे मालूम है तुमको टफ लगता होगा, लेकिन ऑप्शन नहीं है। फिर छह दिन में टैक्सेशन और एफ एम एस एम, फिर छह दिन में कॉस्टिंग ऑडिटिंग, ये छह छह दिन का सेकेंड साइकिल है। और करना क्या है, सुबह से लेकर रात तक पढ़ और थोड़ा कुछ कुछ चीज पकाओ, लगे कुछ छोड़ा कुछ किया, कुछ छोड़ा कुछ किया, ऐसा थोड़ी सी जब मैं रैंक लाया तो ऐसा थोड़ी मैंने एक ही चीज़ पढ़ी थी, कुछ कुछ चीज़ मैं भी छोड़ता था, लेकिन अपने को थोड़ा प्लानिंग से करना पड़ता है, कुछ छोड़ा तो नुकसान नहीं हो जाए। जैसे मैं अपने टाइम पे कोई आंसर छोड़ देता था ना, कंप्लीटली नहीं छोड़ता था, उसका एक दो लाइन देख लाता था, बाई चांस कुछ आ गया तो एग्जाम में फेंक सकता हूँ। फाइनल सीए में मेरे साथ हुआ था, ऑडिट में मैंने एक दो चैप्टर पूरे छोड़ दिए थे, लेकिन उसकी एक दो एक दो लाइन देख ली थी और एक दो एक दो लाइन के कारण मैं सात आठ मार्क का क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाया था। सी जो किया उसको अच्छी तरह किया, जो नहीं किया उसको छू लिया, ये स्ट्रैटेजी होना चाहिए। जो किया वो जोरदार किया, रट के किया पूरा बाय हार्ट करके, और जो नहीं किया उसको छू लिया। Something is better than nothing. ये हो गया। फिर अपना थर्ड साइकिल कैसे होगा, दो दिन पूरा अकाउंट्स, तीन दिन पूरा लॉ, फिर तीन दिन पूरा टैक्सेशन, दो दिन पूरा कॉस्टिंग, तीन दिन ऑडिट, ओके, और तीन दिन अपना एफ एम एस एम। हाँ, इसमें तुम लोग नंबर और डेज का प्रोपोर्शन चेंज कर सकते हो। कोई बोलते तीन दिन लॉ का क्या जरूरत है, अकाउंट्स को देना, तो अकाउंट्स कर देना यार। सी दे खाली क्या है, टेम्पलेट है अपने को, क्या यहाँ से लेके यहाँ तक थर्ड टाइम खत्म करना है बस। लेकिन स्टार्टिंग में मेरा प्लान क्या था, दो सब्जेक्ट साथ में करो, नए नए सब्जेक्ट होते हैं ना पढ़ के बोर हो जाते हैं, तो एट अ टाइम दो सब्जेक्ट करोगे तो क्या हम लोग जस्टिस कर पाएंगे, प्रॉपर एफिशिएंसी मिलेगी। लेकिन क्या थर्ड टाइम तो तू इतना घिस गया पूरा यार, तो दो दिन पूरा ही अकाउंट्स कर, दो तीन दिन पूरा ही लॉ कर, कुछ भी मत कर, क्योंकि थर्ड टाइम पढ़ रहे मतलब इतना फ्रस्ट्रेशन नहीं आएगा, खत्म हो जाएगा। ये मेरा स्ट्रैटेजी फॉलो करना, this is tried tested and trusted, this is not being experimented on you. ये मैं इतने सालों से, मैं जब स्टूडेंट था ना तभी से ये सब टाइम टेबल बना बना के कर रहा हूँ। मेरे दोस्तों में तो दोस्तों मेरे को आके बोलते थे शिरीष तू टाइम टेबल बना तो ही पढ़ाई चालू होगी, तो टाइम टेबल बनाने का सिलसिला तब से चल रहा है। मतलब फाइनल सीए के टाइम से मैं टाइम टेबल ज़्यादा बनाता था, इंटर तो कैसे तैसे किया, वो टाइम STUDY PLAN क्या होता पता ही नहीं था, लेकिन फाइनल से मुझे मालूम पड़ा, उससे मुझे रैंक भी आया और कितनों को मदद हुई, तब से ये चल रहा है। और मेरा वही टाइप का टाइम टेबल रहता घूम फिर के। Okay, first time second time करे दो दो सब्जेक्ट करो, थर्ड टाइम करते ना पूरा पूरा दिन एक सब्जेक्ट करने का ऐसा, तो ये हो गया। एंड फिर लास्ट में तीन दिन अकाउंट्स के, तीस अप्रैल फर्स्ट में और सेकेंड में तीन दिन। कितने लोग क्या करते हैं, नहीं अकाउंट्स का फर्स्ट पेपर है पूरा एक हफ्ता अकाउंट्स से करूंगा, लेकिन भाई तू पूरा एक हफ्ता अकाउंट्स करेगा तो तकलीफ क्या है, दूसरे सब्जेक्ट भूल जाएगा। अकाउंट्स के बाद जब लॉ की एग्जाम होगी तो लॉ तेरे को कुछ याद ही नहीं आएगा यार। अरे अकाउंट्स इतना ज़्यादा भी मत कर कि बाद में पुराने सब्जेक्ट सब भूलते जाएगा। तीन दिन तक ठीक है यार, तेरे को लगा नहीं सर मेरा अकाउंट थोड़ा वीक है तो क्या करूँ, तो पहले से पढ़।
पहले से पढ़ के रख, अभी ज़्यादा टाइम दे दे। लास्ट में तीन दिन से ज़्यादा क्या चाहिए यार, तीन दिन पूरा अकाउंट्स कर सफिशिएंट है, इसको ज़्यादा नहीं करना चाहिए। किसी का अकाउंट्स वीक है तो पहले से पढ़ के रख इतना अच्छा कि तीन दिन में हो जावे, वो तीन दिन ही रखना है बस, उससे ज़्यादा नहीं। एक्चुअली तो दो में भी हो जाते हैं, लेकिन क्या रिस्क नहीं ले सकते हैं अपने को। पेपर फर्स्ट तो क्या अपना सिक्सर मार के आना है, एक पेपर अच्छा हो गया कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है ना, तीन दिन परफेक्ट है। ये सब मैं इतने सालों के एक्सपीरियंस से सब कैलकुलेट किया हुआ हूँ, तो जैसे बोला वैसे करो। मेरे इस टाइम टेबल में चेंज करना तो क्या करना है, सब्जेक्ट का सीक्वेंस और सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन, बट ढांचा ऐसा ही रखना है। और अगर कोई एक ग्रुप दे रहा है तो यही ढांचे को चार बार में कन्वर्ट करना है कि अपने को हर सब्जेक्ट चार बार खत्म करना है, वैसा करना पड़े। ओके, क्योंकि एक ग्रुप मतलब तीन ही तो पेपर है ना। लेकिन मैंने जो दो ग्रुप का लेके बोला ना तुमको, वो चीज़ को सीरियस से सोचना उसके ऊपर। ये देखो मैंने रिपीटिशन किया है, फर्स्ट टाइम है ना फोर्टी वन डेज में अपना सब खत्म हो रहा है, ये तो समरी है, समरी। फिर एटीन डेज में सेकेंड टाइम, सिक्सटीन डेज में थर्ड टाइम, और three days before exam accounts का है। ये वाला मैं तुमको शेयर कर दूंगा, ये वाला पेज और ये वाला पेज। लेकिन सी टाइम टेबल है ना, कभी भी ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसा टाइम टेबल कभी भी सीरियसली इंप्लीमेंट नहीं होता है। इसमें क्या लग रहा है, हाँ पंद्रह दिन में अकाउंट्स लॉ करना है, पंद्रह में से दस चार पाँच दिन निकल भी गए, कुछ गिनती नहीं रहती है। इधर क्या सब गिनती रहता है। देखो पंद्रह दिन है ना, जैसे ही तू यहाँ बाईस तारीख को आया ना, अपने को दिखेगा आधा टाइम खत्म हो गया है, इतना ही बचा है खाली। एक एक दिन टाइम टेबल में दिखना चाहिए। कितने लोग का STUDY PLAN कैसा होता है, एक तारीख से छः तारीख तक ये करूँगा, आठ तारीख से ये तारीख तक ये करूँगा, ऐसा रेंज मत बनाओ। ये देखो ऐसा टाइम टेबल मैं सजेस्ट ही नहीं करता हूँ। Time table should always look like this. एक एक दिन सामने देना, इससे क्या मालूम होता है एक एक दिन की तो इज्जत कर रहा है। और मैं तो बोलता हूँ एक एक दिन क्या, एक एक मिनट, एक एक पल, एक एक सेकंड की इज्जत कर, सेकंड भी नहीं आना चाहिए। मेरे को तो पढ़ाई करते टाइम है ना, घर में कोई रिश्तेदार आके बात करने लगता था ना, मैं उसको रिस्पॉन्स, हाँ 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 ठीक है, हाँ हो गया, ठीक है चलो। कई बार कि हम लोग कोई कोई लोग अवॉइड नहीं कर सकते ना, घर में कोई बड़ा बुजुर्ग आ गया, दो तीन बातें कर रहा है, अब साथ में मैं भी बात करना चालू कर दूँ, टाइम वेस्ट हो जाता है। तो मैं क्या करता, हाँ बड़ा हाँ ये हाँ रिस्पेक्टफुली हाँ मैं बुलाता था, और मेरा माइंड पूरा उसी में रहता था, ये कब जाए और मैं पढ़ाई करूँ, ऐसा होता था। वैसा रहना चाहिए। लेकिन कितने लोग तो चंचल होते, पढ़ाई कर रहे हैं, अरे आगे आगे, अरे कैसे हो कैसे, सब साइड में रोके, उसके बाद घुल मिल गए पूरा। ये मत करो, थोड़ा अपना स्ट्रैटेजी बना, मतलब वो बोलते ना जुनून होना चाहिए, ख़त्म करना ही है बस, और कभी ना कभी तो ख़त्म करना है, तो अभी लेके ख़त्म कर दो ना, वो इंटेंसिटी बढ़ाओ थोड़ी। तो बस ये STUDY PLAN हो गया, इसके हिसाब से करो। बाकी तो देखो तुम लोग फॉलो करोगे तुम्हारा फ़ायदा होगा, मेरे लिए क्या फ़र्क पड़े, मेरे लिए it is just another batch.
But for you it's your life, okay. इतना माइंड में रखना, मेरा इसमें कोई फ़ायदा नहीं है, ओके। तो मैं तो हमेशा बच्चों को ये बोलता हूँ, तू पढ़ेगा तो तेरा फ़ायदा है, तेरा नुकसान है। कल को तुम लोग सीए बनोगे, ये करोगे, कमा के खुद ही खाओगे, मेरे को थोड़ी ला के देने वाला सर आपने टाइम टेबल दिया था इसलिए चलो आपका सैलरी का ट्वेंटी परसेंट कमीशन आपको, मेरे को थोड़ी मिलने वाला है, कुछ नहीं मिलने वाला है। तुम लोग पास होने का तो सब लोग तो किधर अपनी दुनिया में बिजी हो जाते हैं, मैं तो उधर ही पढ़ाने वाला हूँ। तो for me it is just another batch, but for you it's your life, take it seriously. पूरे दिन रात मेहनत करो बस। Bye, all the best.